दस लाख का इन्वेस्टमेंट physical gold में तेरे भाई ने कर लिया है। अच्छा हुआ तेरा सुन के मैंने SGB में इन्वेस्ट नहीं किया। Gold में भी कोई डिजिटली इन्वेस्ट करता है? पागल, physical gold को ना इन्वेस्टमेंट का नाम मत दे। पता है तेरा कितना बड़ा लॉस हुआ है? लॉस कैसे भाई, थोड़ा तो gold का भाव गिरने दे पहले। तूने तीन परसेंट का जीएसटी भरा gold को खरीदते टाइम, अब तुझे 2.5% का इंटरेस्ट भी नहीं मिलेगा हर साल, और ऊपर से जब तू उसे बेचने जाएगा कैपिटल गेन टैक्सेस भी देगा। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट किया है तूने। और SGB लेता तो, तो तेरे तीस हजार रुपए जीएसटी के बचते, हर साल तुझे पच्चीस हजार रुपए मिलते, एंड जब तू उसे बेचने के लिए जाता तब आठ साल के बाद तुझे जीरो परसेंट का कैपिटल गेन टैक्स देना पड़ता। ये होता है रियल इन्वेस्टमेंट।
अरे मुझे चक्कर आने लग गया अब।
चिंटू ने ये गलती कर दी, मगर आप ये गलती बिल्कुल मत करिएगा। Gold में अगर इन्वेस्ट करना है तो best possible way and the most cost effective way भी SGB ही है। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि SGB होता क्या है, इसलिए आज सिर्फ SGB की बात होगी। What, how, where and when. What is SGB, how is it the best way to invest in gold, where to buy it and when to sell it. So what is SGB? तो basically SGB is sovereign gold bonds जो आरबीआई इशू करता है on behalf of government of India. ये physical gold का एक सब्सटीट्यूट है। How is it the best way to invest in gold? देखिए, आज के दिन आपके पास ऑप्शन है कि आप physical gold में भी इन्वेस्ट कर सकते हो, जैसे कॉइन्स खरीद सकते हो, ज्वेलरीज खरीद सकते हो, आप ईटीएफ भी कर सकते हो और gold का म्यूचुअल फंड भी ले सकते हो। तो जब ETFs की बात होती है, some of the popular gold ETF in India includes Axis gold ETF, Birla Sun Life ETF, HDFC gold exchange traded funds, UTI gold exchange traded funds, Reliance gold exchange traded funds, Religare gold exchange traded funds. अब ETFs जो होते हैं वो डायरेक्टली स्टॉक मार्केट में ट्रेड होते हैं एंड इसमें इन्वेस्ट करना है तो आप एक एसआईपी भी स्टार्ट कर सकते हो। सेकंड तरीका है gold का म्यूचुअल फंड करना। अब gold के म्यूचुअल फंड के कुछ ऑप्शंस मैं आपको समझाता हूं, बताता हूं। तो सबसे पहले Invesco India gold fund, SBI gold, Nippon India gold savings fund, DSP world gold fund, quantum gold savings, IDBI gold fund, Kotak gold count. तो जब भी म्यूचुअल फंड की बात होती है तो आपको एक एक्सपेंस रेशियो देना पड़ता है। एक्सपेंस रेशियो क्या हो गया कि आप जो उसको फंड को मैनेज करने के लिए एक चार्जेस दे रहे हो, तो यहाँ पे आप ही के gold को मैनेज करने के लिए आप किसी और को चार्ज दे रहे हो, ये थोड़ा सा ना इनकन्वीनियंट साउंड करता है और साथ ही साथ ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव भी नहीं है। तो ये तो बिल्कुल मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। तो अब इसी वजह से जो सबसे कॉस्ट इफेक्टिव तरीका बन जाता है वो है SGB, एंड इसीलिए हमको SGB में इन्वेस्ट करना चाहिए अगर आपको बेस्ट पॉसिबल रिजल्ट्स चाहिए, क्योंकि gold के एप्रिसिएशन के साथ साथ आपको हर साल 2.5% का रिटर्न्स भी मिलता है। 2.5% ऑफ what, जो भी अमाउंट आपने पे किया उसका, gold एप्रिसिएशन का नहीं, जो अमाउंट आपने पे किया है उस gold को खरीदने के लिए, उतने ग्राम को खरीदने के लिए, उसका 2.5% आपको एनुअली मिलता रहेगा। और 8 साल के बाद आप जब बेचने जाओगे आपको कोई कैपिटल गेन टैक्स नहीं देना है।
इससे बेटर डील आपको आज के दिन कहीं भी नहीं मिल सकता। इसीलिए मैं SGB को हाईली रिकमेंड करता हूँ। ये बेस्ट तरीका है gold mein invest करने का। अब सवाल बनता है वेयर टू बाय it. तो सबसे पहले इस लिंक पे जाते हैं एंड मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या है SGB का सीन। तो देखिए, Sovereign Gold Bond Scheme 2022-23, ये सीरीज 3 है एंड इशू प्राइस देखिए, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या बोला है, ये सारा जो है ना ये आपको मिल जाएगा, मैं लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो अभी आप जैसे देखोगे कि दिसंबर 27 2022 में इसका जो प्राइस रहेगा वो होगा 5409 रुपीज़ पर ग्राम, ठीक है। ये आरबीआई ने प्रेस रिलीज किया है डेटेड ऑन दिसंबर 16 2022। अब अगर आप डिस्काउंट में से खरीदना चाहते हो तो आप इसको डिजिटली खरीदोगे तो आपको पचास रुपए पर ग्राम के हिसाब से डिस्काउंट मिलेगा। तो ऑनलाइन खरीदने का ये बेनिफिट होता है। अब इस वाले लिंक पे आते हैं, आप जैसे कि देख सकते हो सारे Sovereign Gold बॉन्ड्स का यहाँ पे नोटिफिकेशंस है एंड इसमें से अगर आप क्लिक करोगे, जो भी आप क्लिक करोगे आपको पूरे डिटेल्स आ जाएंगे। तो जैसे कि हम क्लिक करते हैं दिसंबर 16 2022 का, तो जैसे ही हमने क्लिक किया हमको पता चल गया कि जो सीरीज 3 जो है वो दिसंबर 19 से दिसंबर 23 तक चल रहा था, जो कि खत्म हो चुका है। एंड उसके बाद सीरीज 4 आने वाला है जो कि आएगा मार्च 6 में, मार्च 10 तक, तो 2023 में आने वाला है। डेट ऑफ इशुएंस मार्च 14 को होने वाला है। तो इस तरीके से आप पहले से प्लान कर सकते हो कि अगर आपको 2022-2023 सीरीज 4 खरीदना है तो ये डेट को आपको परचेज करना पड़ेगा। मार्च 6 मार्च 10 के बीच का जो गैप है उसमें आपको उसको खरीदना पड़ेगा। उसके बारे में सारे डिटेल्स यहाँ पे दिए हुए हैं। अब SGBs को आप नेशनलाइज्ड बैंक से, शेड्यूल्ड प्राइवेट बैंक से, शेड्यूल्ड फॉरेन बैंक से, डेजिग्नेटेड पोस्ट ऑफिस से भी खरीद सकते हो। बट अगेन मेरा एडवाइस ये रहेगा कि आप डीमैट अकाउंट से खरीदो। Zerodha हो गया, अपस्टॉक्स हो गया, ग्रो हो गया, इन सब से आप खरीदोगे ना तो पचास रुपये का आपको पर ग्राम डिस्काउंट मिलेगा। और ये बेस्ट तरीका है, बहुत ही ईजी है, आपको बस अप्लाई करना है। जो डेट मैंने आपको बताया उस डेट में अगर आप अप्लाई करोगे तो आप SGB के लिए एलिजिबल हो सकते हो। आईपीओ में जैसे आप अप्लाई करते हो उसी तरीके से इसमें भी अप्लाई करना है। आप जितना भी ग्राम खरीदना चाहते हो उस हिसाब से आप अप्लाई करोगे एंड उतने ग्राम आपको मिलेंगे। तो एक चीज़ ये भी है कि सेकेंडरी मार्केट में भी ये मिलता है, मतलब जितने लोगों ने उसको पकड़ के रखा है, SGB खरीदा और आठ साल तक होल्ड नहीं करना चाहते हैं ना, तो वो उसे बेचते हैं एंड थोड़ा सा डिस्काउंट में वो आपको भी मिलता है, वो सेकेंडरी मार्केट में मिल सकता है। तो अगर आप अपने डीमैट अकाउंट में जाओगे तो आपको मिल जाएगा कि कौन से सीरीज का है एंड वो सेकेंडरी मार्केट में। Again I would not recommend that, I would recommend you to buy a new fresh issue, but it is personal choice. आप सेकेंडरी से भी खरीद सकते हो, आपको वही बेनिफिट्स मिलेंगे जो मिलता आ रहा है। उसने जितने बेनिफिट्स उठा लिए उठा लिए, उसके बाद से आपको बेनिफिट मिलेंगे। तो ये सेकेंडरी मार्केट से खरीदने का फायदा होता है। एज अ इंडिविजुअल आप वन ग्राम खरीद सकते हो मिनिमम और मैक्सिमम फोर के जी तक। तो सवाल उठता है कि when to sell it. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल बन जाता है क्योंकि SGB का जो मेच्योरिटी पीरियड है वो है आठ साल, तो लॉक इन पीरियड है फाइव ईयर्स। इसका मतलब फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवेंथ ईयर में आप इसे बेच सकते हो। मगर क्या आप पाँच साल के अंदर भी बेच सकते हो? यस, आप इसे सेकेंडरी मार्केट में बेच सकते हो। याद है आपको मैंने बोला कि डीमैट अकाउंट में लोग अपने पुराने जो SGB है वो भी बेचते हैं, वैसे आप भी कर सकते हो। तो ये ऑप्शन आपके पास भी है। पर इस केस में जहाँ पे आप पाँच साल से कम में बेचने जाते हो ना, तो लिक्विडिटी थोड़ी कम है, क्योंकि लोगों को ज़्यादा पता नहीं है, अवेयरनेस नहीं है। तो इस वजह से ना आप अगर बेचना चाहोगे तो आपको खरीदने वाला कोई नहीं मिलेगा। अगर खरीदने वाला नहीं मिलेगा तो आपके पास ही वो रहेगा। और कई बार ऐसा होता है कि आप खरीदने भी जाते हो, आपको बेचने वाला नहीं मिलता। तो ये लिक्विडिटी वाला इशू बना रहता है। तो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है SGBs के लिए। आज के दिन पे सबसे बड़ा प्रॉब्लम मैं कहूँगा कि लिक्विडिटी का है, कि खरीदने जाओगे तो बेचने वाला नहीं मिलेगा, बेचने जाओगे तो खरीदने वाला नहीं मिलेगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर टैक्सेस की बात होती है। तो ये तो हम समझ गए कि आठ साल तक होल्ड करेंगे तो कैपिटल गेन नहीं देना पड़ेगा, बट वो जो 2.5% आपको रिटर्न्स मिल रहा है, जो इंटरेस्ट मिल रहा है, उसका क्या? वो बेसिकली आपके इनकम स्लैब में ऐड हो जाएंगे एंड वो टैक्सेबल बनेंगे। तो बस ये एक छोटा सा डीमेरिट है। ये डीमेरिट तो मैं नहीं कहूँगा क्योंकि आपको कुछ इनकम मिल रहा है तो वो गवर्नमेंट तो आपसे टैक्स मांगेगा ही मांगेगा। Conclusion की बात की जाए तो SGB बहुत सही है एंड इनफैक्ट मेरा टेन परसेंट ऑफ पोर्टफोलियो मैं SGBs में इन्वेस्ट करता हूँ, gold में इन्वेस्ट करता हूँ। बहुत अच्छा तरीका है हेज करने का, क्योंकि मार्केट कहीं भी जाए कई बार gold उसे स्टेबल रखता है। तो आपके पोर्टफोलियो में gold होना ही चाहिए, बट अगेन आप अपना रिस्क वैलिडेट करो, रिस्क एनालिसिस करो, समझो कि आपको कितना रखना है, उस हिसाब से आप अपने लिए डिसाइड करो कि आपको अपने पोर्टफोलियो में टेन परसेंट रखना है, फिफ्टीन परसेंट रखना है, ट्वेंटी परसेंट रखना है, फाइव परसेंट रखना है, वो आप डिसाइड करो। बट मैं तो टेन परसेंट रखता हूँ। सो ये था Conclusion ओवरऑल SGB क्या होते हैं, सब कुछ मैंने आपको समझा दिया है SGB से रिलेटेड। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आया है तो like, share and subscribe and that's it. Bye bye.